उत्तर प्रदेश SHIKSHA SEWA CHAYAN AAYOG को लेकर के बात करें तो सचिव और उप सचिव की नियुक्ति कर दी गई है। जब हम डॉक्टर मालवीय की बात करते हैं या फिर हम नवल किशोर जी की बात करें तो सचिव और उप सचिव क्रमशः जो है नियुक्त कर लिए गए हैं। यहाँ पर एक जानकारी हम आपको और देना चाहेंगे कि 22 जुलाई जो है वो डेडलाइन दी गई थी कि जो अध्यक्ष पद है उसे भर लिया जाएगा। वहाँ पर जब हम परमानेंट अध्यक्ष प्रेसिडेंट की बात करते हैं उत्तर प्रदेश SHIKSHA SEWA CHAYAN AAYOG को लेकर के, वह चुन लिए जाएंगे और उसके बाद आपको जितनी भी जो भर्ती प्रक्रियाएं हैं, चाहे वो पेंडिंग हो या फिर वैकेंट जो भी सीट्स हैं उन पर जो भी चयन प्रक्रिया है उसका संचालन या फिर यूं कहें कि उस पर एक जो कैलेंडर है, एक जो वार्षिक कैलेंडर की बात करें, वह जो है आयोग के द्वारा जारी कर दिया जाएगा। यहाँ पर आपने देखा कि दैनिक भास्कर के द्वारा कल एक खबर दी गई और उसमें एक वीडियो भी मैंने आपको बनाया, बना करके उसमें मैंने जानकारी दी थी। उसमें 45000 प्रारंभिक जब हम बात करते हैं या फिर यूँ कहें कि जो परिषदीय स्कूलों में प्राथमिक शिक्षक भर्ती की बात की जाए या शिक्षक भर्ती के पदों की बात की जाए, वो संख्या बताई गई 45,000। यहाँ पर जो 17,000 पद थे वो आप सभी को याद होगा, विधानसभा चुनाव से पहले इतने पदों की भर्ती, पदों पर भर्ती देने की बात की गई थी। तो कहीं ना कहीं ये पद ये मान के चलिए आप कि 50,000 से ऊपर होने वाले हैं। और आपको इस बात की हम जानकारी दे दें कि वो खबर कहीं ना कहीं से, कहीं ना कहीं से दैनिक भास्कर तो ज़रूर को ज़रूर मिली होगी। कहीं ना कहीं से जब हम आयोग की बात करें, हम उत्तर प्रदेश शासन की बात करें, तो वहाँ से कहीं ना कहीं उन्हें वो इन्फॉर्मेशन ज़रूर मिली होगी, उसके बाद ही उन्होंने वो खबर चलाई। और ये बात बिल्कुल सही है। मैंने कहा कि जिस तरीके से बिहार में आपने देखा कितने कम समय में भर्तियां हो रही हैं, यूपी में, यूपी पहले ही इसका उदाहरण दे चुका है, अड़सठ पाँच सौ उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती। आप देखिए समय सीमा कितने कम समय में वो भर्तियां कंप्लीट कराई गई, मतलब उनका नोटिफिकेशन आया और पेपर हुआ। यहाँ पर फिर से ये परीक्षाएं जो है वह करवाई जा सकती हैं और पदों की संख्या 50,000 के ऊपर ही आपको देखने को मिलेगी, ये बात भी तय है। तो उस खबर को जो भास्कर की खबर थी, मैंने कहा आप उसे सच मान करके भी चल सकते हैं अगर आप सही तरीके से, एक तरीके से होता नहीं कि सकारात्मक, अगर पॉजिटिव मोटिवेशन लेना है तो, तो आप अपनी पढ़ाई पर कहीं ना कहीं ध्यान देना अभी से शुरू कर देंगे। और अगर आप यही सोच के चल रहे हैं कि अभी भी कुछ नहीं होने वाला है, तो ऐसे में फिर वह तो एक उसका दूसरा जो है पहलू या फिर पक्ष हो गया। यहाँ पर यह बात भी तय है, आप सभी को पता है कि यूपी में जिस तरीके से जो प्रदर्शन रहा है, जब हम एनडीए भाजपा सरकार की बात करते हैं लोकसभा चुनाव के बाद में, तो ऐसे में अगर सत्ता में रहना है तो कहीं ना कहीं भर्ती देनी होगी, ये बात आप भी जानते हो। चाहे हम पुलिस भर्ती की बात करें, चाहे हम यहाँ पर शिक्षक भर्ती को लेकर के बात करें, सरकार को भी पता है कि अगर हमें सत्ता में रहना है तो वह काम हमें करना ही पड़ेगा, हमें भर्ती देनी ही होगी। और आप देख रहे हैं कि अभी सचिव और उप सचिव जो है अभी की लेटेस्ट खबर है ये चुन लिए गए हैं और यहाँ पर जो अध्यक्ष हैं वो इसी कहा गया है 22 जुलाई, लेकिन आपको इसी जुलाई में जो है अध्यक्ष देखने को मिल जाएगा और उसके बाद कहीं ना कहीं बाकी सारे जो पेंडिंग प्रोसेसेस हैं वो कंप्लीट करने जो है ऐसे में शुरू हो जाएंगे। यूपी टेट की परीक्षा ज़रूर होगी एक, उसके बाद ही आपको कोई भर्ती की परीक्षा देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर आप अपनी पढ़ाई जो है, आप अपनी इन चीज़ों को सकारात्मक तरीके से अभी ले करके चलिए, अपनी पढ़ाई पर अच्छी तरीके से ध्यान देना शुरू कर दीजिए। कंपटीशन का लेवल बहुत ही तगड़ा होने वाला है, ये बात आप जानते हो। पाँच छः साल हो गया भर्ती देखने को नहीं मिली है और एक से एक स्टूडेंट आपको देखने को मिलेंगे जो बिहार में चयनित हुए हैं, वो कहीं ना कहीं बिहार के लिए पढ़ के गए हैं और ऐसे में वह फिर यूपी के लिए ऐसे में ट्राई करेंगे तो आप खुद समझ लीजिए कि आपको कितनी कुछ हद तक, कितनी ज़्यादा आपको मेहनत अभी यूपी में जो भी भर्ती आएगी उसके लिए करनी होगी। कुछ भी और अपडेट मिलेगा तो आप सभी को उससे हम अवगत ज़रूर कराएंगे। Mahesh Academy एंड्रॉयड एप्लीकेशन को आप चेक कर सकते हैं, वहाँ पर भी आपको बहुत सारा, जब हम एमसीक्यूज़ की बात करते हैं, multiple choice questions, test series, आपके पीडीएफ नोट्स, सब कुछ आपको मिल जाएगा। बस आपको पढ़ने भर की देर है। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ में।